हलो प्रैम्स आप सभी को मेरा राधे राधे तो पिछले वीडियो में हम लोग वरकाइंट टाइम का क्वेश्चन नमबर 120 तक पढ़ दिये थे आज उसी के आगे पढ़ेंगे तो देखते हैं क्वेश्चन यदि 12 पुरूस या 24 लड़के किसी काम को 6-6 दिनों में कर सकते है तो 15 पुरूस तता 6 लड़के कितने दिनों में काम पूरा करेंगे तो कहरें 12 पुरूस या 24 लड़के 12 पुरूस या कहरें न तो हम इकल्टू करके लिखेंगे इकल्टू 24 लड़के के तो कितने दिनों में कारी कर रहे हैं 6-6 दिनों में कारी पूरा कर रहे हैं तो 12 पुरूस 6-6 दिन में कारी कर रहे हैं और 24 लड़के भी 6-6 दिनों में कारी कर रहे हैं तो 6-6 से 6-6 कैंसिल हो जाएगा 12-1 के 12, 12 दूनी 24 एक पुरूस 2 लड़के के बराबर कारी कर रहे हैं फिर यहां से हम टोटल वर्क निकालेंगे 6-6 गुड़े 12, P, P के अस्थान पे कितना रखेंगे 2 रखेंगे न, क्या इसे हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं P by L equal to 2 by 1 तो P के अस्थान पे 2 रखेंगे तो इंटू में 2 हो जाएगा यह क्या है, यह टोटल वर्क आया है तो 6-6 गुड़े 12, गुड़े 2 यह टोटल वर्क आया और हम जानते हैं कि छमता गुड़े 2 equal to कारी होता है तो कारी इतना आ गया छमता कह रहा है, 15 पुरूस तदा 6 लड़के मिलकर कारी को कितने दिनों में पूरा कर लेंगे 15 पुरूस और 6 लड़के यह क्या हो जाएगी? यह चमता हो जाएगी इंटू में क्या? दिन चाहिए दिन, दिन माल लीजिए एकस हो जाएगा दोनों लोग मिलकर एकस दिनों में कारी समाप्त करेंगे तो यहाँ पी है ना पी के अस्थान पे हम 2 रखेंगे तो 15 बुड़े 2 प्लस 6 एल के अस्थान पे 1 रखेंगे 1 इंटू में एकस तो रहेगा ही यह कितना हो जाएगा? 15 दूनी 30 30 में 6 जोडेंगे तो 36 आ जाएगा तो यह हो जाएगा 36 एकस इकोल टू 6 गुड़े 12 गुड़े 2 36 को हम इधर लेके जाएगे तो बटे में हो जाएगा बटे में 36 36 यहाँ से हटेगा तो 6 चोगे 36 11, 6, 1 के 6 दूनी 12 तो 2 दूनी 4 11, 4, 44 तो 44 दिन में कारी कम्प्लीट हो जाएगा फिर अगला कुश्चन देखते है एक पुरुस या दो महिला एक पुरुस या दो महिला या तीन बच्चे किसी काम को 88 दिनों में कर सकते हैं तो एक पुरुस एक महिला तदा एक बच्चे काम को कितने दिनों में पुरा करेंगे नेखते हैं दिये हैं एक पुरुस या दो महिला एक पुरुस या दो महिला या तीन बच्चे तीन बच्चे किसी काम को 88 दिनों में करते हैं 88 दिनों में एक पुरुस कारी करेगा और दो महिला भी 88 दिनों में कारी करेंगी तीन बच्चे भी 88 दिनों में कारी करेंगे तो हम सब में 88 से गुड़ा करा देंगे तो यहां से सब को हम बच्चे में चेंज करेंगे ना, तो 88 into या यहीं सिकार देते 88 से 88 कैंसिल हो जाएगा एक पुरूस इकोल तू तीन बच्चे के एक पुरूस तीन बच्चे के बराबर कारी कर रहा है या फिर इसे हम लिख सकते हैं P by B कोल तू हिरी फिरी के नीचे 1 लिखेंगे फिर महिला को भी हम बच्चे में चेंज करेंगे तो 88 से 88 कैंसिल हो जाएगा 2 M इकोल तू 3 B M by B इकोल तू 3 by 2 हो जाएगा अब देखिए यहां पे बच्चे दो बच्चे हैं और यहां पे एक बच्चा है तो यहां भी तो हम दो बच्चे करेंगे तो 2 से गुड़ा कराएंगे तो 2 से उपर भी गुड़ा कराएंगे तो 6 हो जाएगा और नीचे 2 हो जाएगा ना फिर यहां से अब हम टोटल वर्क निकालते हैं चाहां इसमें रख दे या इसमें रख दे सबकी value वही आएगी तो यहाँ पर रखते हैं 88 बुड़े 1 P, P के अस्थान पी कितना? 6 रखेंगे इकोल टू, फिर यह कह रहा है एक पुरूस एक महिला एक बच्चा एक पुरूस प्लस एक महिला प्लस एक बच्चा मिलतर कारी को X दिनों में समाप्त करेंगे 1 P, 1 P P के अस्थान पे 6 हो जाएगा 1 M, M के अस्थान पे थीली होगा प्लस 1 B, B के अस्थान पे 2 हो जाएगा इंटू में X एकोल टू 88 गुड़े 6 होगा तो 6, 1, 6 और 3, 1, 3, 6, 3, 9 9, 2, 11 तो यहाँ पे 11 आ गया तो 11 को हम इधर लेके जाएगे तो बटे में हो जाएगा बटे में 11, 11, 11, 11, 18 तो 6, 8, 48 तीनों लोग मिलकर कारे को 48 दिनों में पूरा कर लेंगे फिर अगला कुश्चन देखते हैं 4 कुरुस तथा 6 महिलाएं किसी काम को 8 दिनों में समाप्त करते हैं और 2 कुरुस तथा 9 महिलाएं भी उसी काम को 8 दिनों में समाप्त करते हैं तो 8 महिलाएं काम को कितने दिनों में समाप्त करेंगी देखते हैं दिये हैं चार कुरुस तथा छे महिलाएं दोनों लोग मिलकर कारी को आठ दिनों में समाप्त करते हैं तो इन्टू में 8 हो जाएगा इक्वल टू फिर दो कुरुस तथा 9 महिलाएं मिलकर कारी को 8 दिनों में समाप्त कर रही है इन्टू में 8 हो जाएगा 8 से 8 cancel होगा 4P यहाँ है 2P यहाँ है तो P को हम एक तरफ करेंगे M को एक तरफ करेंगे तो 2P को इधर लेके आएंगे बचेगा 4P में इसे minus होगा तो 2P आएगा equal to 9M यहाँ है 6M यहाँ है तो इसे हम बराबर के उधर लेके जाएंगे तो यह भी minus होगा तो 3M आ जाएगा तो P by M equal to 3 by 2 आ गया फिर यहाँ से हम क्या करेंगे आप total work निकालेंगे पहले तो 4P के अस्थान पे 3 रखेंगे प्लस 6M M के अस्थान पे 2 रखेंगे 2 इंटू में 8 हो जाएगा तो 3,4,12 प्लस 6 दूनी 12 इंटू में 8 12,12,24 हो जाएगा 24 बुड़े 8 यह क्या आया यह total work आया फिर यह कह रहे हैं 18 महिला आए काम को कितने दिनों में समाप्त करेंगे 18 महिला आए 18M माल दीजे X दिनों में समाप्त करेंगी X से गुड़ा कराएंगे 18M M के अस्थान पे कितना रखेंगे 2 रखेंगे इंटू में X इकॉल टू 24 इंटू 8 हो जाएगा 18 और 2 बराबर के इधा करेंगे तो बटे में हो जाएगा 18 गुड़े 2 तो 6 चौग 24,6,3,18 2,1 के 2 2,4,8 तो 4,4,16 बटे 3 या फिर इसे लिख सकते हैं 3,5,15,5,1,1 बटे 3 दिनों में कारे समाप्त करेंगे फिर अगला को इस्थान देखते हैं यदि 4 पूरूस या 8 महिलाएं किसी काम को 15 दिनों में समाप्त कर सकते हैं तो 6 पूरूस तथा 12 महिलाएं उसी काम को कितने दिनों में समाप्त करेंगे देखते हैं दिए हैं चार फुरुस या आठ महिलाएं चार फुरुस या आठ महिलाएं किसी काम को पंदरा दिनों में समाप्त करते हैं चार फुरुस पंदरा दिन तक कारी करेगा 8 महिलाएं भी 15 दिनों तक कारी करेंगी तो दोनों में हम 15 से गुड़ा कराएंगे फिर यहां से 15 पंदरा कैंसिल करेंगे 4 1 के 4 4 दोनी 8 1 P इकोल 2 2 M P by M इकोल 2 2 by 1 हो जाएगा फिर यहां से भी हम टोटल वर्क निकालेंगे तो 15 गुड़े 4 P P के अस्थान पे 2 रखेंगे यह टोटल वर्क आया तो टोटल वर्क 15 गुड़े 4 गुड़े 2 कितने लोग कह रहा हैं 6 पुरूस तथा 12 महिलाएं उसी काम को कितने दिनों में पूरा करेंगे 6 पुरूस और 12 महिलाएं ना 6 पुरूस और 12 महिलाएं X दिनों में कारे पूरा करेंगी तो 6 P P के अस्थान पे कितना 2 रखेंगे तो 6 इंटू 2 पुलस 12 इंटू M के अस्थान पे 1 रखेंगे इंटू में X इकुल टू 15 गुड़े 4 इंटू 2 हो जाएगा 6 दूनी 12, 12, 12, 24 तो कितना आ गया 24 X आया 24 को हम यहां लिख सकते हैं 4, 1, 4, 4, 6, 24 2, 1, 2, 23, 6 3, 1, 3, 5, 15 तो दोनों लोग मिलकर 5 दिनों में कारे समाप्त कर लेंगे फिर अगला को इस्थान देखते हैं एक कारे को 15 पूरूस 20 दिनों में पूरा कर सकते हैं जबकि उस कारे को 24 महिलाएं 20 दिनों में पूरा करती हैं 10 पूरूस और 8 महिलाएं उस कारे को कितने दिनों में पूरा करेंगे देखते हैं यह भी ऐसे ही रहेगा तो दिये हैं एक कारे को 15 पूरूस 20 दिनों में पूरा करते हैं 15 पूरूस 15 पूरूस 20 दिनों में कारे को पूरा कर रहे है फिर कहरें जबकि उसी कारे को 24 महिलाएं 20 दिनों में पूरा करती है 24 महिलाएं 20 दिनों में पूरा करती है 20 से 20 कैंसिल होगा 3 पचे 15 3 अठे 24 5 P इक्वल टू 8 M P by M इक्वल टू 8 Y 5 हो जाएगा फिर यहां से हम टोटल वर्क निकालेंगे 15 गुड़े P, P के अस्थान पे 8 रखेंगे इन्टू में 20 तो कह रहे हैं 10 पुरूस तथा 8 महिलाएं 10 पुरूस तथा 8 महिलाएं कारे को एक्स तिनों में पूरा करेंगे 10 P, P के अस्थान पे 8 रखेंगे प्लस 8 M, M के अस्थान पे 5 रखेंगे इन्टू में 5 इन्टू में X से इकॉल टू 15 गुड़े 8 गुड़े 20 हो जाएगा तो 10 अठे 80 और 8 पंचे 40 80 और 40, 120 हो जाएगा 120 को हम इधर लिखेंगे बटे में करके 0 से 0, 2 1 के 2 चक 12 3 दूनी 6, 3 पचे 15 2 1 के 2 चोग 8 X इकॉल टू 20 तो दोनों लोग मिल कर कारे को 20 दिनों में समाप्त करेंगे फिर अगला करिशन देखते हैं 3 पूरूस या 5 महिलाएं किसी काम को 12 दिनों में समाप्त कर सकता है तो 6 पूरूस या 5 महिलाएं किसी काम को 12 दिनों में समाप्त करती है तो 3 पूरूस बारा दिनों तक कारी करेंगे फिर 5 महिलाएं भी 12 दिनों तक कारी करेंगी तो बारा से बारा का एंसिल होगा P by M equal to 5 by 3 हो जाएगा ना फिर यहां से हम टोटल वर्क लिकालेंगे तो बारा गुड़े 3 P के अस्थान पे 5 तो बारा गुड़े 3 गुड़े 5 तो यह कह रहे हैं 6 पुरूस तथा 5 महिल आएं काम को किछने दिनों में पूरा करेंगी 6 पुरूस तथा 5 महिल आएं कारे को X दिनों में पूरा करेंगी ना तो 6 P, 6 इंटू P के अस्थान पे कितना 5 प्लस 5 इंटू M, M के अस्थान पे 3 रखेंगे तो 6 पंचे 30, 30 प्लस 5 तियाई 15 30 में 15 जोड़ेंगे 30, 10, 40, 45, 45 तो यह दिहर आगया 45, 45 को हम इधा लिखेंगे तो बटे में हो जाएगा 5, 1, 5, 9, 45, 3, 1, 3, 3, 9, 3, 4, 12 X इकोल टू 4 आगया पिर अगला कुछिशन देखती है 10 लोगों की एक टीम एक कारी को 12 दिनों में कर सकती है उसी काम को 10 महिलाओं की टीम 6 दिनों में कर सकती है यदि दोनों टीमें एक साथ कारी करती है तो कितने दिनों में काम खत्म हो जाएगा देखते हैं दिए हैं 10 लोगों की एक टीम है 10 लोगों की एक टीम है जो कि कितने दिनों में कारी कर रहे हैं 12 दिनों में 12 दिनों में फिर 10 महिलाओं की टीम है दस मैलाओं की टीम है ये छे दिनों में कारी समाप्त करती है फिर ये कह रहे हैं यदि दोनों टीम में एक साथ कारी करती है दोनों टीम में एक साथ कारी करेंगी न तो हम दोनों को जोड लेंगे दोनों की efficiency लिखेंगे एक वटे बारा प्लस एक वटे छे LCM लेंगे तो कितना आजाएगा 12 आएगा 1 प्लस 6 दूनी 12 3 बटे 12 3 एके 3 चौब 12 तो दोनों लोग की efficiency कितनी आई 1 बाई 4 आई लेकिन जब हम डे निकालते हैं तो इसको फलट के लिखते हैं तो दोनों लोग दोनों टीमें मिलकर 4 दिनों में कारी समाप्ट कर देंगे फिर अगला question देखते हैं कुछ पुरुस एक काम को 30 दिनों में खत्म कर सकते हैं यदि 5 पुरुस और आ जाएं तो काम 10 दिन पहले खत्म हो जाता है आरंब में कितने पुरुस तो देखते हैं अगला question तो ये कह रहे हैं कुछ पुरुस एक काम को 30 दिनों में खत्म करते हैं कुछ पुरुस माल लीजिए माल लीजिए X आदमी कारी कर रहे हैं कितने दिनों में 30 दिनों में कारी कर रहे हैं फिर ये कह रहे हैं 5 पुरुस और आ जाएं यदि 5 पुरुस और आ जाएं पहले X पुरूस थे, 5 पुरूस और आ रहे हैं, तो कितना हो जाएगा? X प्लस 5 होगा, और यह कह रहे हैं, 10 दिन पहले काम खत्म हो जाता है, 30 दिन तक कारिक दा था न, X पुरूस, और वो 10 दिन पहले ही कारिसमाप्तितर ले रहा है, तो यहाँ पे 20 होगा, तो यहाँ पे आदमी 1 पहले वाक्य का, इंटू में, दिन 1 पहले वाक्य का, इक्कोल टू, आदमी 2 दूसरे वाक्य का, इंटू, दिन 2, तो 0 से 0 कैंसिल होगा, 3X इक्कोल टू, 2X प्लस, 2 पंचे, 10, तो 2X को बराबर के इधर लेके आएंगे, 1X होगा, X इक्कोल टू, 10 हो जाएगा, तो अगला कुश्चन देखते हैं, एक ठेकेदार ने 40 दिन में सडक बनाने का ठेका लिया, और इस कारी के लिए उसने 25 पुरुसों को काम पर लगाया, 24 दिन पर 7 उसने पाया की, केवल 1 बटे 3 भाग सडक बन पाया है, तो 4 दिन पहले काम खत्म करने के लिए कितने पुरुस काम पर लगाने होंगे, देखते हैं, कह रहे हैं, एक ठेकेदार ने 40 दिन में सडक बनाने का ठेका लिया है, 40 दिन, फिर कह रहे हैं, और इस कारी के लिए उसने 25 पुरुसों को काम पर लगाया, और 24 दिन पस्चात उसने पाया कि 24 दिन 40 में से 24 दिन इधर हो गया तो बच्चा कितना सेश? 16 दिन और बच्चा है 16 दिन हो जाएगा तो यह कह रहे हैं हाँ 24 दिन पस्चात उसने पाया कि केवल 1 वटे 3 भाग सड़क बन पाया है एक बच्चे तीन भाग सड़क बन पाया है सेश कितना बच्चा? 3 में से एक भाग सड़क बन गया है तो सेश 2 बच्चा 3 में से और मान लीजिए एक्सपूरुस कारी कर रहे थे यह हो जाएगा पहला वाक्य और यह दूसरा वाक्य तो पहले वाक्य का गुड़ा इधर करेंगे 24 गुड़े 25 दिन गुड़े आदमी मन बटे में कारी बन होता है तो कारी कितना हो गया तीन में से एक कारी हो गया है इककोल टू सोला दिन एक्स आदमी तीन में से दो कारी सेश बचा है तो यहाँ पे टू लिखेंगे तो दो एक के दो दो अठिन सोला चार दूनी आठ चार चक चौबीस दो एक के दो त्याइए छे एट से इककोल टू 25 तिन पचातर तो कितने आदमी कारी कर रहे थे फिर यह कह रहे हैं काम खत्म करने के लिए कितने आदमी पुरुस काम पर लगाने होंगे तो 25 पुरुस पहले से थे कितने पुरुस और लगाने होंगे 50 पुरुस काम पर और लगाने होंगे